फिर खड़ा हो जाएगा उसमें।
कहाँ? काला ऊपर काला है।
हाँ।
कोनो बैठे तो भी क्या पूरा कंपनी में अपना है। हमें किसको टपना देंगे एक ही लोग लिया है।
सब एक ही जगह दिए हुए
देख रहे हैं कि डंडा झंडा दू आदमी
सब कंटेंट
एक एक पाँच गोई पाँच गोई दस पूरा अपना है।
वाला बोलबो करता है।
इतना करो तो तिरंगा तो
सहारा निवेशक कल Lucknow पहुंचते हैं और अपनी बातों को सरकार के सामने रखने की कोशिश करते हैं। हाथों में तिरंगा लेकर Lucknow पहुंचे, लाखों की संख्या में Lucknow में पहुंचे और अपनी बातों को रखना चाहा, मगर कहीं ना कहीं निराशा उनके हाथ लगी और वो वापस घर की तरफ लौट रहे हैं। आप इस वीडियो में देख सकते हैं किस तरह से जो है लोग जो हैं बस में भरकर, ट्रेन में होकर वापस घर की तरफ लौट रहे हैं, क्योंकि उन्हें सिर्फ और सिर्फ निराशा ही मिले, इसके अलावा कुछ नहीं मिला। आप इस वीडियो को देखें।
फिर खड़ा हो जाएगा उसमें।
कहाँ? काला ऊपर काला है।
हाँ।
कोनो बैठे तो भी क्या पूरा कंपनी में अपना है। हमें किसको टपना देंगे एक ही लोग लिया है।
सब एक ही जगह दिए हुए
देख रहे हैं कि डंडा झंडा दू आदमी
सब कंटेंट
एक एक पाँच गोई पाँच गोई दस पूरा अपना है।
वाला बोलबो करता है।
इतना करो तो तिरंगा तो मोदी जी के आदमी बड़ी हो। चलो जाके
तो आपने इस वीडियो में देखा किस तरह से लोग जो हैं ट्रेनों में, बसों में जिस तरह से सफ़र करके गए थे उसी तरह से वापस लौट रहे हैं। पूरी मेहनत के साथ गए थे कि उनका पैसा मिल जाए। आंदोलन भी किया, लाखों की संख्या में थे, हाथों में तिरंगा था। वहाँ पहुँचने के बाद थोड़ी पुलिस के साथ झड़प भी हुई, बातें भी हुई, कहा सुनी भी हुई, मगर हाथ लगी तो सिर्फ निराशा। आपको कल हमने बताया था कि वो लोग पहुँचे और साढ़े दस में कुछ लोगों को होटल से उठा लिया गया, उठा के उन्हें थाने ले जाया गया, पूछताछ की गई। हालांकि उनके साथ कोई बदसलूकी नहीं की गई। फिर सवा दो के करीब उन्हें जो है Lucknow के इको पार्क में छोड़ा गया। बोला गया कि आप लोग यहाँ जो है शांतिपूर्वक आंदोलन कर सकते हैं। उन्होंने फिर शांतिपूर्वक आंदोलन स्टार्ट किया। फिर कहीं ना कहीं उन्होंने बातें हुई, फिर एम्बार्गो का जो है देकर, झांसा देकर फिर उन्हें छोड़ दिया गया कि ये 2012 से चल रहा है, ये वो कह के हटा दिया गया। आपको बता दें कि सहारा से कोई मिलने नहीं आया उनसे, कोई भी कर्मी कोई मिलने आए नहीं, ना ही कोई बात उनकी बनी। निराश होकर वो लोग वापस घर की तरफ लौट रहे हैं। काफ़ी मुश्किल थी कहानी भी वो लोग की मुश्किल है, काफ़ी मुश्किलों से गए। कुछ लोग ऐसे थे जिनके माँ घर में इलाज चल रहा है, पैसे की ज़रूरत है, बट वो भी जो है इस उम्मीद में वहाँ गए कि उन्हें उनका पैसा वापस मिल जाएगा, मगर कहीं ना कहीं उनका पैसा उन्हें वापस मिला नहीं। फिर वही हाल हुआ, निराश होकर वापस लौटे। हालांकि आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने एस एफ I O को जांच सौंप दिया है, बोला है जल्द से जल्द इसकी जांच होनी चाहिए। हो सकता है कुछ दिन में सहारा निवेशक को अच्छी खबर मिले। हालांकि वो लोग लगातार लड़ रहे हैं, आगे भी वो लोग कहा कि वो लोग लड़ते रहेंगे जब तक वो लोग का पैसा मिलेगा नहीं। इसी तरह की खबरों के साथ हमारे साथ जुड़े रहें। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
फिर खड़ा हो जाएगा उसमें।
कहाँ? काला ऊपर काला है।
हाँ।
कोनो बैठे तो भी क्या पूरा कंपनी में अपना है। हमें किसको टपना देंगे एक ही लोग लिया है।
सब एक ही जगह दिए हुए
देख रहे हैं कि डंडा झंडा दू आदमी
सब कंटेंट
एक एक पाँच गोई पाँच गोई दस पूरा अपना है।
वाला बोलबो करता है।
इतना करो तो तिरंगा तो मोदी जी के आदमी बड़ी हो। चलो जाके।